मेरे इस वाले तरीके से अगर आप मूली के पराठे बनाएंगे तो ये तो बच्चों का खेल बन जाएगा। बहुत ही आसानी से पाँच दस मिनट में आप ढेरों मूली के पराठे बनाकर तैयार कर लेंगे। रेसिपी बहुत ही ज़्यादा सिंपल और इंग्रेडिएंट्स बहुत ही कम, बहुत ही स्वाद लगेंगे। बैचलर्स रेसिपी है, जिसने कभी भी पराठे वगैरह नहीं बनाए वो भी इसे बना पाएगा।
अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे Instagram अकाउंट को भी फॉलो करें।
इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैं मीडियम साइज़ की दो या तीन मूली का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें एक मूली है तो समझ लीजिए कि एक जन का नाश्ता इसमें बहुत ही आसानी से हो सकता है। सबसे पहले मूली का जो छिलका है उसे हम पीलर से निकाल लेंगे। उसके बाद में ग्रेटर से इसे ग्रेट करेंगे। जो नॉर्मल ग्रेटर होता है, बहुत मोटा वाला भी नहीं और बहुत पतला वाला भी नहीं, उस ग्रेटर से हम इसे ग्रेट करेंगे। बहुत ही आसानी से ये हो जाएगा। सारी मूली को ग्रेट करने के बाद हम इसमें कुछ मसाले वगैरह ऐड करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें इसके अंदर का जो एक्स्ट्रा पानी होता है उसे निचोड़ना होता है। जब भी हम कोई स्टफिंग वाला पराठा बनाते हैं, जैसे कि आलू का है, मूली का है, गोभी का है, तो जो भी उसकी स्टफिंग होती है वो ड्राई होनी चाहिए। अगर वो गीली होगी तो जब हम स्टफ़ करते हैं तो बेलते टाइम हमारा जो पराठा है वो फट सकता है। तो मूली में तो आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा पानी होता है। आप चाहें तो इसे तुरंत अगर बनाना चाहते हैं, मतलब अभी सारा आपने स्टफिंग बनाया और अभी उसे यूज़ कर लिया, तो फिर ये वाला प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैं नमक लगा के इसे थोड़ी देर के बाद निचोड़ने वाली हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसके अंदर से पानी निकल पाए। लेकिन इस तरीके की जो स्टफिंग है जिसमें हम ज़्यादा पानी निकालते हैं उसे हम स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं और दोबारा भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको इंस्टेंटली पराठे बनाने हैं तो ये वाला स्टेप आप स्किप कर दीजिए। बस आप मूली को ग्रेट करके थोड़ा सा उससे जितना हो सके उतना पानी निकाल लें और फिर बाकी के हम मसाले इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा कड़ी पत्ता है, तीन चार हरी मिर्चें हैं। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी अदरक भी ऐड कर सकते हैं, उसका बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। और इसका हम क्रश करके एक दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। अब जो पाँच दस मिनट हो चुके हैं, मूली को मैंने रखा है नमक लगाकर, उसे हम निचोड़ लेंगे। जैसे कि मैंने बताया, आज मैं इसे बहुत ज़्यादा निचोड़ने वाली हूँ, एकदम ड्राई करूँगी क्योंकि स्टफिंग को बचा के फ्रिज में रखने वाले हैं। लेकिन आप सारा स्टफिंग अगर यूज़ करने वाले हैं, इंस्टेंटली पराठे बनाने वाले हैं, तो बस हल्का सा ही आपको इसे निचोड़ना होता है, बस उतना कि आपके जो पराठे हैं वो बनाते वक्त ज़्यादा गीले ना हों। तो ये देखिए, नमक लगाने की वजह से इसमें से बहुत सारा पानी जो है वो एक्सट्रैक्ट हो गया है। मैं कपड़े का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे हाथ से भी निचोड़ सकते हैं। कपड़े से ऐसा होता है कि सारा जितना भी स्टफिंग है वो हम एक साथ निचोड़ पाते हैं तो थोड़ी सी आसानी हो जाती है। अगर हम हाथ से करते हैं तो हमें थोड़े थोड़े बैचेस में मूली को लेकर निचोड़ना पड़ता है। तो चलिए, बिल्कुल निचुड़ चुकी है, एकदम ड्राई हो चुकी है। इंस्टेंट पराठों के लिए इतना ड्राई ना करें, थोड़ा सा इसे हल्का सा वेट रहने दें।
अब हम क्या करेंगे, इसमें मसाले ऐड करेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया शुरुआत में कड़ी पत्ता था, थोड़ा सा हरी मिर्च और अगर आप चाहें तो अदरक डाल सकते हैं, वो डालें। लेकिन अगर आप अदरक या कड़ी पत्ता अवॉइड करना चाहते हैं तो सिर्फ हरी मिर्च इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा सूखे मसाले हैं और एक और मेन इंग्रेडिएंट जो इसके अंदर डलता है वो है धनिया। फ्रेश हरा धनिया है, अच्छे तरीके से धोकर साफ़ करके बारीक कट कर लिया है। इसके साथ वो दरदरा पीसा हुआ जो हमने आ, मसाला बनाया था मिर्ची का, वो ऐड करेंगे। इसी के साथ हम कुछ सूखे मसाले डालेंगे। नमक ऑलरेडी डाला हुआ था पहले, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा आप ध्यान से डालें। इसके साथ लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला, ज़ीरा और फिर सबसे लास्ट में हींग डालेंगे। हींग इसलिए डालते हैं क्योंकि जो मूली के पराठे होते हैं वो थोड़ा सा आपको डाइजेशन में प्रॉब्लम दे सकते हैं। हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं लेकिन किसी किसी को डाइजेस्ट नहीं होते। तो या आप हींग डाल सकते हैं या फिर उसके बजाय अजवाइन, दोनों ही आपके डाइजेशन में काम आते हैं। दोनों में से कोई एक चीज़ या फिर दोनों भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए लास्ट में मैंने हींग ऐड की है। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। हमारी स्टफिंग बिल्कुल ही रेडी है। सूखे मसालों में सिर्फ लाल मिर्च का पाउडर, धनिया और ज़ीरा और थोड़ा सा गरम मसाला डाला है। अगर आप हरी मिर्च ज़्यादा क्वांटिटी में डाल रहे हैं तो लाल मिर्च का पाउडर बहुत ही इसके अंदर कम डालें। तो चलिए मिक्स कर लेते हैं। बहुत अच्छे से हमारा जो मसाला है बन के रेडी है। आटा गूंदने की यहाँ पे मैं आपको रेसिपी नहीं बताऊंगी, वो तो सभी को आता होता है। बस जैसे हम नॉर्मल चपातियों का आटा गूंदते हैं वही वाले आटे का यूज़ करने वाले हैं। बस इतना ध्यान रखें कि जब आप कोई स्टफिंग का पराठा बनाने के लिए आटा गूंदते हैं तो आटा थोड़ा सा सख्त हो। अगर बहुत ज़्यादा नरम आटा होगा तो बेलते वक्त वो फटता है। इस तरीके से दो लोइयाँ कर ली है मैंने इक्वल साइज़ की। ये थोड़ा आसान तरीका है, जैसे कि मैंने बताया आपको बैचलर्स रेसिपी है। अगर आप सिर्फ एक लोई करके और फिर उसमें स्टफिंग डाल के बेलने की कोशिश करेंगे और आप फर्स्ट टाइमर है, आपने पराठे कभी नहीं बनाए, तो आपसे डेफिनेटली फटेंगे। तो आप क्या करें, इस तरीके से दो लोइयाँ लें, दोनों को बेल लें इक्वल साइज़ में और उसके बाद में एक के ऊपर हम जितना हो सके उतना ज़्यादा स्टफिंग फैलाएंगे और फिर दूसरे को उसके ऊपर रख देंगे। रखने के बाद तुरंत आपको बेलना नहीं है, बल्कि पहले हाथों से उसे प्रेस करना है ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए। जब वो सेट हो जाएगा तब आप इसके ऊपर इस तरीके से सूखा आटा थोड़ा सा छिड़कें और यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है, बस हल्का सा बेलना है। पराठे को बहुत ज़्यादा पतला ना करें। जब आप कोई भी स्टफिंग का पराठा बनाते हैं, स्टफिंग डालने के बाद अगर उसे आप बहुत ज़्यादा बेलते हैं और पतला कर देते हैं तो वो मज़ा नहीं आता है पराठे में। हमेशा पराठे थोड़े चपाती से थिक साइज़ होते हैं, इनफैक्ट डबल होते हैं, डबल भी नहीं ट्रिपल होते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें। यहाँ पे तवे को मैंने बहुत अच्छे तरीके से गर्म किया है। गरम करने के बाद उसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाला है। पराठे को हम मीडियम से हाई फ्लेम पर बनाएंगे। पराठे कभी भी लो पे या बिल्कुल हाई पे नहीं बनते, ये बात भी आपको ध्यान रखने की है। मीडियम से हाई फ्लेम पर आपको इसे पकाना है। घी लगा सकते हैं, तेल लगा सकते हैं, बटर लगा सकते हैं, जो चाहे उसके साथ आप इसे ग्रीसिंग करें। एक तरफ से पलटें, फिर से उसको दूसरी तरफ पलटें और जब आपका मनपसंद कलर इसके ऊपर आ जाए, यानी कि थोड़ा सा गोल्डन, थोड़ा सा ब्लैक, तब आप इसे निकाल लें। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इस वक्त घर पे धनिए की, मूली की, कुछ मसालों की। और जब पराठे बनते हैं तो डेफिनेटली खुशबू अच्छी आती है। देखिए स्टफिंग कितनी अच्छी तरीके से मैंने डाली हुई है। आप इससे भी ज़्यादा डाल सकते हैं, आपके ऊपर है, या फिर इससे कम भी डाल सकते हैं। इसे सर्व करना है तो वैसे दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं। मैं पर्सनली पराठों को दही के साथ ज़्यादा नहीं पसंद करती। मुझे अच्छे लगते हैं कुछ बटर हो, मलाई हो, या फिर अचार और चाय हो। आपको जिसके साथ अच्छे लगते हैं आप सर्व कीजिए। मैं सर्व कर रही हूँ यहाँ पे एकदम ताज़ा यहाँ पे मिर्ची का अचार है जो मेरी मम्मी ने मुझे भेजा है। बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। आप भी ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। आपको ये पराठे की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें।